Hello friends, welcome back to my channel. आज हम सूट का जो घेर होता है उस पे हम एक ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बनाएंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो ये हमने एक पेपर पेस्टिंग का पीस लिया है, ये चार इंच चौड़ा है और लंबाई इसकी जो है वो अपने हिसाब से रख सकते हैं आप। तो ये साढ़े तीन इंच पे मैंने इस तरह से एक निशान बनाया है, ऊपर की तरफ आधा इंच एक हम लाइन ड्रॉ करेंगे बिल्कुल सीधी सीधी। ये देखिए, इस तरह से हम लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे हम ढाई इंच पे मार्क करेंगे। सारे जो हम मार्क कर रहे हैं ये ढाई ढाई इंच पे इस तरह से हम मार्क कर लेंगे सारे। तो इस वीडियो में जो भी टिप्स हैं वो सब देखने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। तो इस तरह से हमने ये ढाई ढाई इंच पे मार्क कर लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे हम ढाई इंच का हाफ करेंगे। इस तरह से आप इंची टेप को फोल्ड करके देख सकते हो। सवा इंच हो गया उसका हाफ, तो यहाँ पे एक निशान लगाएंगे सवा इंच का। उसके बाद ढाई इंच पे लगाएंगे फिर से, बाकी सारे निशान जो हैं फिर से हम ढाई ढाई इंच पे लगाएंगे। ये जो मतलब इसका है कि ये, ये जो निशान लगा रहे हैं ये ऊपर वाले जो निशान है उनके बीच में आना चाहिए, तो इसलिए हमने फर्स्ट वाला जो निशान था वो सवा इंच पे लगाया। अब हम यहाँ से जो हमने ऊपर मार्जिन छोड़ा था आधा इंच का, वहाँ से हम निशान लगाना इस तरह से इनको ड्रॉ कर लेंगे लाइंस तिरछी कट की शेप दे देंगे इनको आपस में मिलाते हुए। इस तरह से अच्छे से निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पेपर पेस्टिंग इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है, और आप बुकरम भी यूज़ कर सकते हैं। बुकरम थोड़ा हार्ड हो जाता है, इतने बड़े बड़े कट बनाएंगे तो जब हम उसको धोएंगे तो थोड़ा उसका जो शेप है वो हार्ड सा हो जाता है। तो ये जो पेपर पेस्टिंग है सॉफ्ट रहता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पेपर पेस्टिंग यूज़ किया है। तो आपकी मर्ज़ी, आप बुकरम भी यूज़ कर सकते हैं अगर इसको यूज़ करते टाइम आपको कोई प्रॉब्लम आए, क्योंकि ये सॉफ्ट होता है तो बहुत ही ध्यान से आपको कट करना है, ध्यान से आपको उसको पेस्ट करना है।
तो ये निशान हमारे लग गए हैं। अब हम जो मार्क किए हैं उनको हम कट करेंगे। ये देखिए, तो जो बिल्कुल बिगिनर्स हैं, पहली बार बना रहे हैं, उनको मैं यही सलाह दूंगी कि आप हो सके तो बुकरम यूज़ कीजिए। ये थोड़ा सॉफ्ट होता है पेपर पेस्टिंग, तो थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, बट अदरवाइज़ इससे जो फिनिशिंग आती है बहुत अच्छी आती है। तो इनको हम फटाफट से कट कर लेंगे। ऊपर जो हमने लाइन आधा इंच ड्रॉ की थी उस उसके नीचे नीचे कट करना है। अब डबल करके हम अपना जो घेर है उसको मेज़र कर लेंगे। जैसे मैं मेरे सूट का घेर है 21, तो मैंने यहाँ पे 24 रखा है, तो वही हम जो एक्स्ट्रा रखा है उतना ही हम ये कट वर्क बनाएंगे। तो जितना ही आपने एक्स्ट्रा लिया है सूट का उतना ही एक्स्ट्रा आप इन कट्स को ले लें। तो यहाँ पे मैंने ये जो बचा हुआ कपड़ा है वो रखा है सूट का, उसके ऊपर ये जो हमने कटिंग किया है डिज़ाइन उसको पेस्ट कर लेंगे। ये बहुत सॉफ्ट होता है तो ध्यान से थोड़ा सा सेट कर लेंगे, कहीं कट इधर उधर ना हो जाए। ये मेरा थोड़ा सा हो गया था तो मैंने उसको सेट करके फिर से पेस्ट किया है। तो ये देखिए, सबको हम अच्छे से पेस्ट कर लेंगे पूरा डिज़ाइन। तो उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको ऊपर से आधा इंच छोड़ के हम कट कर लेंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, जो हमारा कंट्रास्ट वाला कपड़ा है, यानी मैंने जो सलवार वाला कपड़ा है इसके साथ मरून कलर की सलवार है, तो मैंने ये कपड़ा डबल करके साढ़े चार इंच चौड़ा लिया है, तो डबल किया हुआ है। तो ये हमें लंबी सी स्ट्रिप चाहिए, जितना आपके सूट का घेर है उतना। आप चाहे तो इसके नीचे भी बुकरम लगा सकते हैं, पर मुझे ये सॉफ्ट चाहिए अपने डिज़ाइन के नीचे लगाने के लिए, तो इसलिए मैं इसको एज it is use करूँगी जैसे ये है।
तो इसको मैंने अच्छे से डबल करके प्रेस कर लिया है। इसके बाद हम अपने सूट का जो घेर है उसको ले लेंगे, उसको डबल करके उसके सेंटर में हम कट लगाएंगे। तो सेंटर में हमने कट लगा लिया है। तो यहाँ पे हम अपना जो कट वाले डिज़ाइन है उनको इस तरह से जो ऊपर से हमने मार्जिन रखा था वहाँ से ये जो आधा इंच एक्स्ट्रा करके मैंने काट लिया था कपड़ा उसको फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है। अब इसके बाद हम ये डिज़ाइन जो है इसका भी सेंटर कर लेंगे और उसके ऊपर इस तरह से सेंटर को मिलाएंगे ताकि हमारे जो साइड में कट आएंगे वो बिल्कुल एक जैसे आएंगे। तो सबसे पहले हम इसके जो कोने कोने पे सिलाई लगा लेंगे ताकि डिज़ाइन जो है वो हिले नहीं। इस तरह करने से आपका डिज़ाइन जो है हिलेगा नहीं, नहीं तो जो कट्स हैं इधर उधर हो जाएंगे। तो ये हमने कच्ची सिलाई एक लगा ली है। उसके बाद हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हम बिल्कुल उसके जड़ में सिलाई लगाएंगे। डिज़ाइन जहाँ जहाँ पे हमने कट किया था बिल्कुल उसके ऊपर मशीन नहीं चढ़ाना है आपने और ना ही बिल्कुल इधर उधर करना है, बिल्कुल उसकी जड़ में सिलाई लगानी है इस तरह से। तो ये सिलाई जब हमारी कंप्लीट हो जाएगी तो हमने इस तरह से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा रख के बाकी काट देना है उसको। जो मार्जिन है बहुत थोड़ा थोड़ा रखना ताकि जब हम उसको पलटेंगे तो अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। तो इस तरह से हम ये एक्स्ट्रा कपड़ा जो है वो कट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमने बिल्कुल सिलाई के पास तक कट लगाने हैं सेंटर में। उसके बाद हम इनको सीधा कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से कोई आप चीज़ ले सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास ये स्क्रू ड्राइवर है, छोटा वाला, तो उसकी हेल्प से मैं बिल्कुल उसकी जो नोक है वहाँ तक उसको इस तरह से सीधा करूँगी। ये देखिए इस तरह से पूरा अच्छे से आपको सीधा करना है। ये सबको मैंने सीधा करके अच्छे से प्रेस कर लिया है। उसके बाद ये जो मरून वाला कपड़ा हमने डबल करके उसको प्रेस किया था उसको हम यहाँ से लॉक कर देंगे। दोनों साइड यहाँ जिस साइड से खुला है उनको अंदर थोड़ा थोड़ा फोल्ड करके एक कच्ची सिलाई उसके ऊपर लगा देंगे ताकि जो उसके धागे वगैरह हैं वो ना निकले। आप चाहें तो यहाँ पे इंटरलॉक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने उसको फोल्ड कर लिया है। तो उसके बाद हम इसको इस तरह से रखेंगे। तो जो हमारा डिज़ाइन था उसको, ये मैंने एक्स्ट्रा जो कपड़ा साइड में है वो अभी कट नहीं किया है, तो उसको सेट करते हुए इस तरह से हम रखेंगे और जहाँ तक डिज़ाइन है वहाँ तक, जहाँ पे हमारे नीचे तक कट कर जा रहे हैं वहाँ तक हमने वो कपड़ा रखना है। और यहाँ पे ऊपर जहाँ पे वो कपड़ा ख़त्म होता है वहाँ पे हमें सिलाई लगानी है इस तरह। तो आप कट को अच्छे से सेट करते हुए ताकि वो कपड़ा नीचे तक बाहर ना जाए और बिल्कुल जहाँ पे कट है वहाँ तक रहे, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो आपके जो कट हैं वो उठने नहीं चाहिए, उनको अच्छे से सेट करते हुए आपको ये सिलाई लगानी है, क्योंकि अगर कट छोटे होते हैं तो इजी होता है। ये थोड़े हमने बड़े-बड़े कट दिखाए हैं तो इसको थोड़ा आपको ध्यान से सिलाई लगाना पड़ेगा। तो उसके बाद देखिए जो साइड में ये यहाँ पे हम एक सिलाई लगाएंगे सेट करके, ताकि जो नीचे वाला हमने महरून कपड़ा लगाया वो हिले नहीं। तो हम इस तरह से उसको बिल्कुल अच्छे से सेट कर लेंगे ताकि ना तो वो कपड़ा जो है नीचे लूज़ रहे ना टाइट हो जाए। तो पहले यहाँ पे हम कोने पे उसको नीचे हम दे देंगे कपड़े को, मैरून वाले को, और जो एक्स्ट्रा फिर कपड़ा है वो उसको कट कर देंगे। तो दोनों तरफ सिलाई लगा ली है, कट कर दिया है और ये लेस है मेरे पास। तो यहाँ पे हमारा डिज़ाइन जो कट है वो जहाँ तक है उसके बिल्कुल वहाँ तक हम ये लेस को अटैच कर देंगे।
ये बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगेगा डिज़ाइन। आप भी अपने सूट पे बना के ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे हम ये लेस पे डबल सिलाई जो है वो लगा लगा देंगे। तो एक्स्ट्रा लेस को मैंने कट कर दिया है। तो ये देखिए लेस को मैंने अटैच कर दिया है। उसके बाद हम जो हमारे चौक हैं सूट के उसको फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा डिज़ाइन जो है वो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। आप भी अपने सूट पे बनाइए। ये देखिए हमारे कट बिल्कुल अलग अलग दिख रहे हैं। इसके ऊपर हमें कोई सिलाई नहीं लगानी है, तभी हमारा जो डिज़ाइन है वो उभर के आएगा। तो चौक जो है सूट के उनको फोल्ड कर लेना है। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और भी नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for the watching my video. Next video में मिलते हैं। Bye bye.